आज मैं एक चम्मच केवल घी में फलहारी पूरी की पूरी थाली कंप्लीट करने वाली हूँ, वो भी बहुत ही ज़्यादा स्वाद के साथ। हमारे घर में तो किसी ने व्रत नहीं किया था, केवल मैंने किया था, पर सभी को इतनी ज़्यादा पसंद आई कि आपको बता नहीं सकती। samya's cooking diary में आप लोगों का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं बनाना। उसके लिए मैंने आलू को पानी से अच्छे से धो लिया, उसमें आधा आ, मैंने कप मैंने मूंगफली डाली, दो सूखी हरी मिर्च। बस इसको तीन से चार सीटी लेना है मीडियम फ्लेम पे, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। उसके बाद जब तक हमारा आलू पक रहा है तब तक हम यहाँ पे कुछ तैयारी कर लेंगे। यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक बर्तन, इसके अंदर हम डालेंगे आधा लीटर दूध। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा दूध भी ले सकते हैं, कोई मेजरमेंट नहीं है, इसीलिए मैं यहाँ मेजरमेंट नहीं बता रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैंने डाली है केसर, एक पिंच डाली है, हाफ लीटर दूध है तो एक पिंच बहुत है, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। स्टार्टिंग में ही डाल देंगे तो कलर बहुत अच्छा आएगा। उसके बाद यहाँ दस से बारह बादाम लिया है, इसको हमें दरदरा पीस लेना है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने दरदरा इस तरह से पीस लिया है और हमने जो दूध यहाँ पे पकाया है, एक उबाल आया है, तो इसी के अंदर हम जो बादाम पीसे थे वो डाल देंगे। और इसको बस हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, दो तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। इसी के अंदर हम चीनी डाल देंगे। और भी आप ड्राई फ्रूट्स काट के या कूट के या पीस के जैसे भी हो डाल सकते, पर मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। इससे बना रही हूँ बादाम सेक, एकदम सिंपल सा पतला सा बादाम सेक। बस दो तीन मिनट पक देगा तो हम गैस बंद कर देंगे। इधर हमारी आलू भी अच्छे से उबल चुका है, आप देख सकते हैं। और ये मूंगफली थोड़ा गंदा हो गया तो मैं इसको क्या करूँगी, धो दूँगी। और मूंगफली और लाल मिर्च एक साथ कर लिया। यहाँ पे आलू को छील लेंगे, थोड़ा ठंडा हो गया है तो। यहाँ पे आलू छील लिया है। और एक मैंने कढ़ाई ली है, उसमें आधा टेबल स्पून मैंने घी डाला है इसकी, और जीरा डाला है आधा टेबल स्पून, दो से तीन हरी मिर्ची काट के बारीक डाली है और कड़ी पत्ता पाँच से छः। सारी चीज़ों को हमें सोटे कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे डाला है मैंने मूंगफली, इसमें एक लाल मिर्च जो मैंने उबाली थी वो डल गई तो मैंने निकाल लिया। बस इस तरह से मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे क्योंकि इसको ज़्यादा पकाना नहीं है। इधर हमारा बादाम सेक भी बन गया है, ये ठंडा होगा तो गाढ़ा हो जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पे गैस बंद कर दे रही हूँ। इधर मूंगफली के अंदर नारियल को मैंने कद्दूकस करके डाला है। ये नारियल का जो गोला होता है उसको मैंने डाला है और जो आप कच्चा नारियल है उसको भी आप डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस हमारा मूंगफली सुंडल तैयार है बनके। बस हरा धनिया डाल दिया है और यहाँ पे गैस बंद कर दिया है। हमारा बादाम सेक, मूंगफली सुंडल और ये दो चीज़ें हमारी कंप्लीट हो गई है बनके, तो मैंने गैस बंद कर दिया है। इधर आलू को काट लेंगे।
ये यहाँ पे बड़े बड़े टुकड़े में काटना है आलू को, ज़्यादा छोटा नहीं, और दो आलू को हम बचा देंगे। बस थोड़ा सा घी डालेंगे आधा टेबल स्पून, उसी के अंदर आधा टेबल स्पून जीरा, अदरक को घीस के डालेंगे आधा टेबल स्पून, कड़ी पत्ता आठ से दस। बस इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे, भून लेंगे। बस और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। उसके बाद आलू जो हमने काटे हैं उसको इसके अंदर डाल देंगे। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आलू को बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है, हल्का सा कच्चा रहे तभी हमें गैस को बंद कर देना है। बस मीडियम फ्लेम पे आलू को पहले भून लेंगे और इसके अंदर हम कुछ चीज़ें डालेंगे, जैसे पुदीना। अगर आपके पास फ्रेश पुदीना हो तो वो भी डाल सकते हैं, तो मैंने आधा टेबल स्पून और हरा धनिया और यहाँ सौंफ आधा टेबल स्पून, एक टेबल स्पून फ्रेश दही, और जो हमने यहाँ पे लाल मिर्च को उबाला था मूंगफली के साथ उसको इसके अंदर डाल देंगे और एक चटनी हम तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने एक चटनी तैयार कर ली और आलू भी देखिए लमसम भुन चुका है। तब हमें क्या करना है, आलू के अंदर नमक डालना है, पहले नहीं डालना है वरना अच्छे से भुन नहीं पाएगा, इसीलिए हमें बाद में डालना है जब आलू थोड़ा भुन जाएगा। उसके बाद जो हमने चटनी को पीसी थी सारा डाल देंगे और यहाँ पानी में एक कप डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, चटनी डालने के बाद आप सूखी भी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पे ग्रेवी वाली बना रही हूँ। तो यहाँ पे सारी चीज़ें डल चुकी है और उसके बाद जो आप चीज़ नहीं खाते उसको आप स्किप कर सकते हैं। जब तक हमारी सब्ज़ी बन रही है तो यहाँ पे दो आलू को मैंने बचाया था, उसको कद्दूकस करेंगे। यहाँ पे ध्यान रहे आपको हाथों से मैश नहीं करना है, कद्दूकस ही करना है। और उसके बाद यहाँ पे हरा धनिया डालेंगे, नमक डालेंगे और उसके बाद यहाँ पे कुट्टू का आटा जो होता है ना उसको लेंगे। आपके पास जो भी व्रत का आटा है वो ले सकते हैं, पर मैं यहाँ पे दो कप कुट्टू का आटा, यहाँ पे दो आलू के साथ दो कप कुट्टू का आटा होना चाहिए, तीन आलू के साथ तीन कप कुट्टू का आटा होना चाहिए। आप जो व्रत खा, में खाते हैं राजगीर का आटा वो भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे कुट्टू का आटा डाल रही हूँ, मेरे पास यही था। और उसके बाद हमें अच्छे से पहले मिक्स करना और एक सॉफ्ट सा आटा लगाना है। वैसे आपको तुरंत बनाना होगा, मतलब आटा लगाने के बाद आपको इसको रखना नहीं है, नहीं तो ये गिल्ला हो जाता है क्योंकि इसमें आलू डाला हुआ है। इसीलिए अगर आपको जब बनाना हो तभी आप आटा लगाएं, उससे पहले नहीं लगाएं। बस हल्का सा घी से चिकना कर लिया है आटा गूँथने के बाद। इधर हमारी आलू की हरी हरी सब्जी बनके तैयार है। अब यहाँ पे हम रोटी बना लेते हैं। आप इसका पराठा भी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पे रोटी ही बना रही हूँ। आ, उसके बाद यहाँ पे रोटी बना लेंगे तो सूखा आटा लगा के, जो कुट्टू का आटा है वही आटा मैं लगा रही हूँ। आपको गेहूँ का आटा फ्रेंड्स नहीं लगाना है, क्योंकि अगर व्रत के लिए बना रहे हैं तो गेहूँ का आटा नहीं लगाना है। अगर व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप गेहूँ का आटा लगा सकते हैं। बस एक तरफ सिक जाएगा हल्का सा तो हमें पलट देना है। उसके बाद दूसरी तरफ इस तरह से सिक जाएगा तो इसको हम फुला लेंगे जैसे रोटी फुलाते हैं। आप है ना तवे पे घी लगा के या तेल लगा के भी इस पराठे को बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पे रोटी बना रही हूँ, मुझे रोटी ज़्यादा अच्छा लगता है। बस गर्मा गर्म रोटी पे घी लगाएंगे, थोड़ा सा हरा धनिया ताकि दिख अच्छा सके, और इस तरह से कर लेंगे। हमारी कुट्टू की रोटी भी बनके यहाँ तैयार है। चलिए अब थाली लगा लेते हैं। तो सबसे पहले सब्जी, फ्रेंड्स ये गर्म ही अच्छा लगता है खाने में ज़्यादा। और उसके बाद यहाँ पे मैं मूंगफली डाल रही हूँ और उसके बाद सैलेड और साथ ही यहाँ पे बादाम सेक। अभी मैंने दोबारा से गर्म कर लिया क्योंकि मुझे गर्म ही खाना था। आ, वैसे तो ठंडा पिया जाता है पर मेरा व्रत है तो मैं सारी चीज़ें गर्म ही खाऊंगी। आप लोगों को मेरी आज व्रत की फलहारी की थाली कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब, और नए हैं तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।